जै शीरादे सी चेतन चलतावली के सेपूरु के भाग में आपने दचन यात्रा का विचार इसके विश्या में कथा का शिवन किया, अब दचन यात्रा के लिए प्रस्थान कथम ममा भून ही पुत्रशोक है कथम ममा भून ही देख पाते हैं विलोग की उसमा चड़ाम जय युगमम सोड़ूम न सकतो अश्मे भहुद्य योगम प्रहु के वियोग दुख को इसमन करके सार भहुम बट्टाचार कह रहे हैं हाए प्रहु के विछोह के बदले मुझे पुत्रशोक प्राप्त क्यों नहीं हुआ मेरा यह शरीर नष्ट क्यों नहीं हो गया प्रहु के युगल पाद पदमों का दशन करके अब इनके वियोगजन्न दुख को सहन करने की मुझ में शक्त नहीं है प्रव ने दच्छन यात्रा का निश्य कर लिया है और इस निश्य में किसी प्रिकार का भी उलट फेर न होगा इसी बात को सोचते हुए भक्त वरिंद प्रव के साथ सार बहम बटाचार के ग्रह पर पहुंचे भक्तों के सहित प्रव को आते देखकर जल्दी से उठकर भटाचार ने प्रव की चन वंदना की सभी भक्तों को प्रेम आईवादन किया और सभी के बेल्ठने के लिए यथा योगी आसन देकर धूप दीप नेवे द्याद पूजन की सामगरी से उन्होंने प्रव की पूजा की कुछ समय तक तो भगव संबंदी कथा वारता होती रही अंत में प्रव ने कहा भटाचार महाशय मेरे ये धरमबंद मुझे शांतिपुर से यहां तक ले आए और इन्हीं की कृपा से मुझे पुर्शोत्तम भगवान के दर्शन हुए सुनते हैं तीतों का फल कहीं कालांतर में मिलता है किंतो मुझे तो जगनात जी के दर्शनों का फल दर्शन करते ही प्राप्त हो गया आप जैसे महान भावों से प्रेम होना कोट तीतों के फल स्वरूप ही है आप से साच्छातकार होना मैं भगवान पुर्शोत्तम के दर्शनों का ही महाफल समझता हूँ आपके सत्संग से मुझे बड़ी पिसंता हुई और मेरा इतना समय खूब आनंद पूर्वक व्यतीत हुआ संभवतया आपको पता होगा कि मेरे एक जेष्ट ब्राता विश्चरूप सोलह वर्ष की अवस्था में ही ग्रहत त्याकर सन्यासी हो गए थे ऐसा सुना जाता है कि वे दच्छन की ही और गए थे मेरी इच्छा है कि मैं भी उनके चन चिहनों का अनुष्ण करके दच्छन देश की यात्रा करूँ इससे एक पंथ दो काज होंगे इसी बहाने से दच्छन के सभी तीट्थों के दर्शन हो जाएंगे और संभवतया विश्च रूप जी से भी किसी ने किसी तीथ में भेंट हो जाएगी अब आप मुझे दच्छन जाने की अनुमति प्रदान कीजिए इतना सुनते ही बट्टा चारी सारो भमतो मरमाहत होकर कटे विरिच्छ की बहांते वे होश होकर पुहमे पर गिर पड़े उनकी दोनों आखों से अस्त्रो बहने लगी कुछ च्छन के पश्चात समभल कर वे बड़े ही करण स्वर में कहने लगे प्रभो मैं समझता था कि मेरा स्वभाग्य सूर अब ओदै हो गया अब मैं बड़भागी बन चुका अब मुझे प्रभ की संगति का निरंतर ही स्वभागी प्राप्त होता रहेगा किन्तों हिर्दै को बेदने वाली इस विचित्र बात को सुनकर तो मेरे दुख का पारावार नहीं रहा अत्यंत दरिद्र वस्ता से जिस प्रकार कोई राजा बन गया हो और थोड़े ही दिनों में उसे राज सिहासन से गिरा कर फिर दीन हीन कंगाल बना दिया जाए ठीक वही दसा आज मेरी हो गई प्रभो आप मुझे छोड़कर कहीं अनित्र न जाएं यद कहीं जाना ही हो तो मुझे भी साथ लेते चले मैं आपके पीछे अपने कुटुम परिवार तथा पदपतिष्ठा सभी को छोड़ने के लिए तयार हूँ प्रभो ने सारोबहम को दहर बनाते हुए कहा बट्टाचार महास है जब आप इतने विद्वान और समयदार होकर इस प्रकार की बहुली बहुली सी बाते करेंगे तो फिर अन्य लोगों की तो बात ही क्या है आप दहर दहन करें मैं सीगर ही यात्रा समाप्त करके यहीं लोट कर आ जाऊंगा बट्टाचार ने कहा प्रभो आपके लोटने तक क्या हो इस बात का किसे पता है यह जीवन छण भंगुर है आप मुझे निराश्रित छोड़कर अकेले न जाए प्रभो ने प्रेम पूर्वक कहा ये भक्त मेरी अनपस्तित में यहां रहेंगे आप सम्मिलकर क्रिष्ण कीतन करते रहें मैं सीगरी लोटाऊंगा आप प्रिसन होकर मुझे अनुमति प्रदान कर दीजिए कुछ विवस्ता प्रिकट करते हुए शोग के स्वर में भट्टाचार बोले आप सोतंतर ईश्वर हैं आपकी इच्छा के विरोध बरताव करने की शक्ती ही किसमे है आप दच्छन देश के तीतों की यात्रा करने के निमित अवस्स ही जाएंगे किन्त मेरी हार्दे के इच्छा है कि कुछ काल यहां और रहकर मेरी सेवा स्विकार कीजी भक्त वस्सन गौरंग अपने परंप्रिय किर्पा पात्र साहरबहम बटाचार के इस अनरोध की उपेच्छा न कर सके वे पांच दिनों तक बटाचार की सेवा को स्विकार करके पुरी में ही रहे और नित्य प्रते बटाचार के ही घर उनकी पिसनता के निमित विच्छा करते रहे बटाचार की पत्नी बहाते बहाते के सुस्वाद पदार्थ बना बना कर प्रह को विच्छा कराती थी इस प्रकार पंच दिनों तक बट्टाचार के घर बिच्चा करके और उनके चित्त को संतुष्ट बनाकर प्रहुने दच्छने यात्रा की तयारियां की प्रातहकाल प्रहु भक्तों के सहित उठकर नित्य कर्म से निव्रत हुई उसी समय अपने दो चार प्रदहन शिश्यों के सहित सार बहुम बट्टाचार प्रहु के इस्थान पर आप उँचे प्रहुन अपने सभी भक्तों के सहित स्री जगनात जी के दर्शनों के लिए गई मंदिर में जाकर प्रव ने सिद्धा भक्त के सहित भगवान के चड़ों में शाष्टांग प्रडाम किया और उनसे दच्छन यात्रा की अनुमत मागी उसी समय पुजारी ने भगवान की पिसाद माला और पिसाद अन लाकर प्रव को दिया प्रव ने इसे ही भगवत आग्या समझ कर पिसाद को शिरोधार किया और मंदिर की पिदच्छन करते हुए प्रव सभी भक्तों के सहित समुद्ध तट पर पहुँचे प्रव भट्टाचार से बार बार लोट जाने का आग्रह कर रहे थे किन्त बट्टाचार लोटते ही नहीं थी तब तो प्रव अत्यंत ही दोखित होकर वहां बैठ गए और सारव भढम को बहते बहते से समझाने लगी सारवभम चुपचाब बैठे प्रभ की बाते सुन रहे थी रोते रोते बटाचार बोले प्रभो आप दच्छन की ओर तो जाही रहे हैं रास्ते में गोदावरी के तटपर विद्यानगर नाम की एक बड़ी रायधानी पड़ेगी वह राज उतकल राज के ही अंतरगत है वहां का राज शाषन यहीं के राजा रामानंदराय करते हैं वे वैसे जातके तो कायस्त हैं किन्तो हैं बड़े भगवत भक्त उनकी वैशनवता इशलागनिय ही नहीं साधान लोगों के लिए अनुकर्णिय भी है उन्हें आप अपने दर्शन देकर अवस्य कृतार्थ करते जाएं सांसारिक विश्य पुरुष समझ कर उनकी उपेच्छा न करें प्रहुने गदगद कंट से इशनेह के स्वर में कहा बट्टाचार महोदय भला जिनके लिए आपके हिर्दय में इतना इस्थान है वे महाभाग चाहे चांडाल ही क्यों नहों मेरे वंदनिय हैं आपकी जिनकी ऊपर इतनी किर्पा है वे अवस्य ही कोई परम भागवत भगवत भगत वैशनव होंगी मैं उनके दर्शन करके अपने को अवस्य ही करतात करूँगा अब आप अपने घर को लोट जाएं लोटने का नाम सुनते ही फिर भट्टाचार विकल हो गए उन्होंने रोते रोते प्रह के पैर पकड़ लिये और अपने मस्तप को उनसे रगड़ते हुए कहने लगे पता नहीं अब कब इन अरुन चहड़ों के दर्शन होंगी प्रह ने दुखित मन से भट्टाचार का आलिंगन किया प्रह के कमल नयन भी सजल बने हुए थी प्रह का प्रे मालिंगन पाते ही मूर्चित हो गए प्रह ने ऐसी ही अवस्था में छोड़कर जल्दी से आगे चले गए और प्रह दुखित मन से सर्वस गवाए हुए वियापारी की भांत अपने घर लोट आए इधर प्रह जल्दी जल्दी समुद्र के किनारे किनारे आगे की ओर बढ़ रहे थे वे भक्तों से बार बार लोटने का अग्रह कर रहे थे किन्तो भक्तों लोटते ही नहीं थे इसी प्रिकार अब लोटेंगे कहते हुए नित्यानंद प्रिभिर्थे भक्तों के सहित प्रभु अलालनात पहुंचें अलालनात पहुंचने पर बहुत से लोग प्रभु के दर्शनों के लिए वहां आकर एकत्रित हो गई इतने में ही गोपिनात आचार प्रव के लिए चार कौपीन एक काशाय रंग का बरहेवास अर्थात ओडने का वस्त्र और भगवान का महापिसाद लेकर अलालनात में आ पहुँचे मित्यारंद जी प्रव को लोगों से दूर हटा कर समुद्र के किनारे ले गए और वहां से इश्नान करा कर मंदिर में ले गए मंदिर में आकर भगतों ने प्रव को पिसाद अन्न का बोजन कराया प्रव ने बड़े ही इसनेह के साथ कोपिनात अचार के लाए हुए महापिसाद अन्न का बोजन किया प्रव के बोजन कर लेने के अनंतर सब भगतों ने भी बोजन किया और वह रात्र प्रहुने वहीं कथा कीतन और भगवत चिंतन करते हुए भक्तों के साथ विताई प्रातहकाल नित्य कर्म से निवृत्त होकर प्रहुने आगे चलने का विचार किया भक्तों से अब प्रहुने आग्रह पूर्वक लोट जाने के लिए कहा प्रहु के व्योग का इसमन करके सभी का हृदय फटने लगा सभी प्रेम में वेशुद होकर रुदन करने लगे प्रहुने उन रोते हुए भक्तों को एके करके आलिंगन किया सभी मूर्चित होकर प्रहु के पैरों में लोटने लगे प्रभु उन सब को रोते ही छोड़कर आगे को चले गए पीछे पीछे काला कृष्ण दास प्रभु के कमंडल तथा वस्त्रों को लेकर चल रही थी आगे आगे मत्त गजेंद्र की बहांते श्री किष्ण प्रेम में चके हुई प्रहु निर्भाय भाव से चले जा रही थी रास्ते में वे भगवान के इन नामों का कीतन करते जाते थी प्रेम पूर्वक सच्चे हिदै से सभी भक्तों का महा प्रव सहे तेसमर करते हुए गदगद कंट के साथ बोलिए हरे क्रिष्ण हरे क्रिष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे